हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हो? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसान बिल के बारे में। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि धरती पुत्र किसान और देश की सरकार, ये दोनों एक दूसरे के आमने सामने हैं। ये एक दूसरे से बात बन नहीं रही, किसानों का विरोध चल रहा है, जबकि सरकार ये समझाने की कोशिश कर रही है कि ये जो कृषि कानून है वो किसानों के फायदे के लिए, किसानों के हक में है। तो ये क्या है तीनों कृषि कानून, क्या है सरकार का दावा और क्या है किसानों का डर, MSP का खेल क्या है और मंडी का खेल क्या है और क्या फ़ायदा होने वाला है प्राइवेट कंपनियों को, इस सारे चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। ठीक है दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं कि किसान बिल है क्या। ओके दोस्तों, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, APMC ACT यानी कि एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, कृषि उपज बाजार समिति, यही वो कानून है जिसके अंतर्गत अभी तक किसानों की खेती होती थी और किसान अपना व्यापार करते थे, यानी कि किसान अपने फसल को बेचते थे और व्यापारी अपने, अ, उस फसल को खरीदते थे। ये APMC ACT की ज़रूरत क्यों पड़ी, आपको ज़रा समझना होगा कि आज़ादी के बाद से किसानों की हालत ऐसे नहीं थी कि वो खुद से खेती कर सकते थे। तो किसान क्या करते थे, जो बड़े-बड़े रईस और ज़मींदार लोग थे उनसे वो पैसे लेते थे और उसके बाद वो खेती करते थे। लेकिन सूखा और बाढ़ के कारण अगर उनका फसल ख़राब हो जाता था तो वो इस योग्य नहीं होते थे कि वो उस कर्जे को चुका सके। तो जो भी अनाज का गट्ठा होता था वो उन्हें देते थे, नहीं देने दे पाने पर उनकी ज़मीनों को जब्त कर लिया जाता था और ज़मींदारी क्या करते थे, उस पर हुकूमत करते थे। इसके अलावा जो किसान सक्षम थे कि अपनी खेती कर सके, वो खेती फसल उपज होने के बाद वो कहाँ बेचते, वो बेच नहीं पाते। जैसे मान लीजिए किसान के पास अगर 1000 क्विंटल धान या गेहूं हो गया तो एक एक किलो करके नहीं बेच पाएगा और वो दुकान दुकान जाके नहीं बेच पाएगा। तो वो भी मजबूर होता था कि ये जो रईस और अमीर और जो शाहूकार थे उन्हीं के पास ले जाता था और पूरा मतलब थोक भाव में अपने सारे सामान को बेच देता था। यानी कि और ये कृषि, ये जो साहूकार थे वो क्या करते थे, मार्केट को सप्लाई करते थे, बड़ी बड़ी कंपनियों को सप्लाई करते थे, प्राइवेट कंपनियों के व्यापारियों को सप्लाई करते थे। यानी कि कृषि के मार्केटिंग पे सारा पकड़ किसका था, जमींदार और साहूकारों का था। और, अ, साहूकार, चूंकि सारे साहूकार मिलके क्या करते थे, एक फिक्स रेट तय कर लेते कि भाई हम इससे ज़्यादा दाम नहीं देंगे। अब किसान की लागत हो या ना हो, वो बेचारा खुशी से दे, हंस के दे, रो के दे, उस बेचारे को उसी कीमत पे क्या करना पड़ता था, अनाज बेचना पड़ता था। और फिर उस अनाज को मार्केट में उतार के साहूकार बड़ा मुनाफा कमाते थे। ठीक है, तो इसी बीमारी को हटाने के लिए एक कानून आया, कौन सा, APMC ACT यानी कि एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी। इस एक्ट से क्या हुआ, राज्य सरकारों ने किसानों से ये कहा कि अगर आपको जो फसल बेचना है आपको सही दाम मिल रहे हैं, ना घबराइए, सरकार आपको सही दाम मिलाएगी। तो APMC ACT के तहत सरकार ने हर राज्य के हर जिलों में मंडियों की व्यवस्था की, यानी कि मंडियां बनाई और किसानों को कहा कि आप डायरेक्ट ना बेचिए, आप अपने सामान को मंडी में ले आइए, हम वहां पे आपको सही दाम दिलाएंगे। अब क्या होने लगा, किसान अपना फसल लेके मंडी में आने लगे। कि मंडी में आने के बाद किसान के पास दो ऑप्शन थे। पहला तो एक MSP. MSP क्या चीज़ होती है, फसल बुआई के समय सरकार जाके फसल की एक MSP यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस तय करती है। ये वो राशि होती है जो कि किसान को पर क्विंटल उसको देना जाता है। जैसे कि सरकार तय कर लेगी कि इस बार मैं गेहूं की दाम कम से कम इतना रहेगा, जैसे बारह सौ रुपये जो भी सरकार तय करती है MSP यानी कि किसान को दिया जाए। तो किसान को एक चलो भाई प्रोटेक्शन मिल गया कि कम से कम मुझे इतना तो मिलेगा ही मिलेगा।
सरकार ने व्यापारियों से कहा कि जब आप जो साहूकारों से खरीदते थे, आप साहूकारों से ना खरीद के हमसे खरीदिए, यानी कि मंडियों में आके खरीदिए। तो जो व्यापारी थे वो भी मंडी में आने लगे। अब देखिए जो किसान थे इनके पास दो रास्ते होंगे। पहला रास्ता तो ये हो गया कि एमएसपी पे मंडी को दे दिया जाए, यानी कि आपका जो फसल है वो एमएसपी जो सपोर्ट प्राइस तय की गई उस पर मंडी को दे दीजिए। या फिर आपके पास ये भी ऑप्शन है कि जो व्यापारी जो व्यापारी आए हैं ना वो आपके फसल की नीलामी लगाते थे। मान लीजिए आपके पास गेहूं है तो वो नीलामी लगाएंगे कि इस बार हम गेहूं को सौ, बारह सौ या पंद्रह सौ जो भी रेट होगा हम उतने रुपए क्विंटल देंगे। तो किसानों के पास दो ऑप्शन हो गए कि अगर चाहे तो एमएसपी पे बेच दे, चाहे तो डायरेक्ट व्यापारी को बेच दे। लेकिन ये जो भी व्यापार होता था वो मंडियों की निगरानी में होता था, यानी कि जो पैसे का लेन देन और खरीद फरोख्त होता था वो मंडियों की निगरानी में होता था। और ये मंडियां क्या करती थी, इस पर टैक्स लगाती थी। जैसे कि अगर कोई व्यापारी मंडी में आके सामान खरीद रहा है तो उसको राज्य सरकारों को टैक्स देना पड़ेगा, और ये जो टैक्स है ना वो व्यापारी पे करेगा, किसान पे नहीं करेगा। तो मंडियों के अंदर बड़ा ही अच्छे तरीके से ये कानून चलने लगा। एक वक्त ऐसा आया कि मंडियों में जो किसानों और व्यापारियों के बीच में फरोख्त होने लगा, इसके बीच में ये साहूकार घुस गए, इसके बीच में ये जमींदार घुस गए, क्योंकि इन्होंने भी लाइसेंस ले लिया सरकार से, जो भी कागजी कानूनी कार्रवाई थी वो पूरा करके लाइसेंस ले लिया। अब ये क्या करने लगे, व्यापारी व्यापारी नहीं खरीद पाते थे इस अनाज को, ये जो साहूकार थे वही किसानों से खरीदने लगे, लेकिन मंडियों की निगरानी में। अब यहाँ से खरीद के फिर वो देने लगे व्यापारियों को। ऐसे करते कि इसके बीच में ना बहुत सारे दलाल और बहुत सारे जमींदार घुस गए, और इसके बीच में क्या हो गया, एक व्यापार का एक्सप्लोइटेशन हो गया, ये व्यापार बढ़ गया। इससे क्या होने लगती, महंगाई महंगाई बढ़ने लगी। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से मंडियों में व्यापार चलने लगा, यानी कि किसान खुश थे, वो चाहे तो मंडी को दे चाहे तो व्यापारी को दे। एक कमेटी बनाई गई, संता कुमार कमेटी, ये चेक करने के लिए कि व्यापार चल कैसे रहा है। ये कमेटी <laughs> ने जब अपना रिपोर्ट तय किया, आप हैरान हो जाएंगे ये जान के, ये कमेटी ने ये कहा कि जो किसान है ना वो 94% किसान डायरेक्ट व्यापारी को ही बेच रहे हैं मंडी में लाके, यानी कि मात्र 6% यानी कि 6% ही ऐसे किसान हैं जो एमएसपी पे सामान बेच रहे हैं मंडी को। 94% मतलब ज़्यादातर किसान तो मंडी में व्यापारी को ही नीलामी से ही बेच देते हैं, क्योंकि उस समय उनको थोड़ा ज़्यादा दाम मिल जाता था एमएसपी से, तो इसलिए वो क्या करते थे व्यापारी को। अब देखिए यहाँ सरकार सरकार के पास ना एक नया आइडिया आया कि जब भाई जब किसान व्यापारी को ही बेच रहे हैं तो उनको मंडी आने की ज़रूरत क्या है, और व्यापारी जब किसान से ही खरीद रहे हैं तो उसको एक्स्ट्रा टैक्स देने की क्या ज़रूरत है। तो इसी चीज़ को हल करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट एक कानून लाती है, ये तीन कानून लेके आती है। देखिए एक चीज़ तो मैं अप्रिशिएट करूंगा ना कि ये जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है ना हमारी कंट्री की, वो क्रांतिकारी काम तो करती है भाई, बड़े बड़े काम तो करती है, ठीक है। <clears throat> तो इस बार भी इस किसी कानून में उन्होंने तीन नए कानून लेके आए। एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि ये जो APMC ACT था इसके कुछ आपको फ़ायदे, एडवांटेज और डिसएडवांटेज मैं आपको बताना चाहूँगा। पहला तो एडवांटेज किसानों का ये रहा कि उनको एमएसपी मिलने लगी, मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिलने लगा, एक तय दाम उनको मिलने लगा। दूसरा इनका फ़ायदा ये हुआ, मतलब इनके पास दो ऑप्शन हो गए, या तो मंडी या तो व्यापारी, तो इनके पास दो फायदा हो गया।
तीसरा फायदा ये हुआ कि नीलामी से इनको MSP से भी ज़्यादा प्राइस मिल जाता है, मतलब जब व्यापारी आएंगे तो इनको MSP से भी ज़्यादा प्राइस मिल जाता है, तो ये इनका तीसरा फायदा हो गया। और चौथा फायदा ये हो गया कि ये जो भी चीज़ें थी वो सरकार की मंडियों की निगरानी में होती थी, मतलब इनसे कोई फ्रॉड नहीं हो सकता था। और पांचवा फायदा ये है कि अगर कोई व्यापारी इनसे MSP से कम दाम में खरीदना चाहे तो वो नहीं खरीद सकता था, यानी कि अगर मन करे तो MSP पे बेचे, मन करे तो MSP से ज़्यादा पे बेचे, पर लेकिन केहू तरह से MSP पे कम ना खरीद पाए। Means if they wants to sell on the MSP, they have, they are free to sell. If they, they are getting more than MSP, they can also sell on the more, but nobody will give them less than MSP price. So they have got a, a several option, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ there was a disadvantage also. Disadvantage क्या था? डिसएडवांटेज क्या था? जैसे कि मान लीजिए मेरा शहर तमकुही राज, तमकुही राज के किसान है ना, तो वो अपने अनाज को तमकुही राज की मंडी में ही बेच पाता था, यानी कि वो जाके दूसरी जगह, चाहे वो कुशीनगर, कसिया, तमकुही, फाजिलनगर, यहाँ पे जाके नहीं बेच सकता। किसान इससे मजबूर था कि वो अपनी ही मंडी में बेचे, ठीक है, किसान दूसरी मंडियों में नहीं बेच सकता था। अब बीच के ये जो व्यापारी हैं वो अनाज खरीद के भले दिल्ली, नोएडा, मुंबई, महाराष्ट्र वहाँ बेच ले, लेकिन वो अपनी किसान जो है वो अपनी ही मंडी में अनाज को बेचता था। दूसरा डिसएडवांटेज ये था कि फसल की जो कीमत होती थी ना MSP, वो सरकार तय करती थी। सरकार आके आपके फसल की दाम लगाती थी कि MSP इतना होगा, इससे कम आपको नहीं खरीद पाए, यानी कि किसान खुद से अपना MSP तय नहीं कर सकता था। ये दो डिसएडवांटेज थे। और तीसरा डिसएडवांटेज वो व्यापारियों के लिए ये था कि उसको जब भाई व्यापारी किसान से ही माल खरीद रहा है फिर भी उसको राज्य सरकार को टैक्स देना पड़ता था। तो ये था APMC ACT की कुछ कमियां और कुछ अच्छाइयां। और इसी चीज़ को हल करने के लिए मोदी सरकार यानी कि इंडियन गवर्नमेंट, करंट गवर्नमेंट क्या लाई है, ये तीन कानून लाई है, ठीक है। एक बात तो मैं अप्रिशिएट करूंगा कि जो इंडियन प्रेजेंट इंडियन गवर्नमेंट है ना, वो हमेशा बड़े-बड़े काम और क्रांतिकारी काम, और इसमें रिफॉर्म होना बहुत ही ज़रूरी था। यानी कि किसान कब तक बस अपनी ही मंडी में बेची, वो जाके बाहर भी उसको ना एक open market मिलना चाहिए था। तो I really appreciate कि गवर्नमेंट ने इस साइड अपना स्टेप लिया है, इस साइड ने भी कुछ सोचा है और इस साइड नया कानून बना रही है। I really appreciate. अब बात करते हैं कि ये तीन कानून क्या है, सरकार का दावा क्या है और किसानों का डर क्या है, क्या है ये तीनों कानून, आइए देखते हैं। ओके, तो तीन नए कानूनों में पहला कानून है the farmers produce trade and commerce promotion and facilitation, कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण 2020। इस कानून के माध्यम से सरकार ये बताना चाहती है किसानों को कि आपके लिए पूरा देश एक मार्केट हो गया, पूरा देश आपके लिए खुला है। यानी कि जो पहले आप मजबूर थे कि बस अपने ही जिले की मंडी में बेचते थे, नहीं, अब आप मजबूर नहीं हैं। अब चाहे तो आप जिस भी जिले की मंडी में बेचना चाहे आप वहां पे बेच सकते हैं। मैंने कहा कि ना मेरे, मेरा शहर तमकुही राज का अगर किसान है ना, तो वो चाहे तो, अ, नोएडा के मंडी में भी ले जाके बेच सकता है, महाराष्ट्र के मंडी में। मतलब किसानों के लिए ना पूरा मार्केट ही ओपन हो गया कि वो जो चाहे जिस मंडी में बेचना चाहे बेच सकता है। इसके अलावा किसानों को ये भी फायदा है कि जैसे मान लीजिए मंडी में जाने के बाद भी किसान किसको बेचता था, व्यापारी को बेचता था नीलामी करा के, तो मंडी भी जाने की क्या ज़रूरत है, आप व्यापारी से डायरेक्ट बात कर लीजिए, आप डायरेक्ट व्यापारी को बेच लीजिए, या फिर आप अनाज व्यापारी तक पहुंचा दीजिए, या फिर आप वो व्यापारी आपके खेत में ही आके अनाज आपको आपका क्या करे खरीद ले। फायदा एक और ये भी है कि सरकार ये कह रही है कि देखिए अब यही बात है, लोग भ्रम फैला रहे हैं कि मंडियाँ खत्म होंगी। भाई देखो, सरकार ये कह रही है कि मंडियाँ खत्म नहीं होंगी, मंडियाँ और बढ़ेंगी। जैसे कि पहले किसान तो थे अपने ही मंडी में बेचते थे ना, अब वो किसी भी मंडी में बेचेंगे। और बात करते हैं MSP की, तो सरकार कह रही है कि MSP खत्म नहीं होगी, यानी कि MSP तय करेगी। और साथ ही साथ किसानों को ये भी राहत दी जा रही है, ये भी फायदा दिया जा रहा है इस कानून के माध्यम से कि किसान चाहे तो अपना MSP खुद तय कर सकता है। मतलब सरकार तो एक MSP बताएगी, उस MSP से मंडियों में सामान खरीद और फरोख्त होगा, लेकिन अगर किसान सहमत है कि वो MSP से कम में बेचे तो भी बेच सकता है। मतलब ये बाध्य नहीं है कि किसान MSP पे ही बेचे, उसकी मर्जी। अगर MSP से कम कोई व्यापारी दे रहा, अब जैसे कि मान लो पंद्रह सौ रुपये किलो, सॉरी पंद्रह सौ रुपये क्विंटल अगर अनाज के लिए उसे MSP मंडी जाना पड़े और मंडी के लिए उसको बारह सौ रुपये का किराया ही लग जाए और कोई बंदा तीन सौ या चार सौ ही दे के खेत में ही खरीद ले तो क्या, क्या हर्ज है, वो किसान क्यों नहीं अपने खेत में ही बेच देगा, ठीक है। तो यानी कि जो MSP है वो इस इस कानून के माध्यम से सरकार किसानों को ये कह रही है कि अगर आपकी मर्जी है तो आप MSP से भी कम में बेच सकते हैं, ठीक है। अब देखिए किसानों का डर क्या है, किसानों का डर क्या है, किसान ये कह रहे हैं कि अगर मान लीजिए मुझे मजबूर किया जाए कि नहीं, मैं, मेरी मांग है कि मैं MSP पे बेचूं और कोई व्यापारी मुझे मजबूर करता है कि नहीं तू MSP से कम दो, तो इसमें सजा का प्रावधान क्या है। MSP गारंटी नहीं है। किसान ये कह रहे हैं कि नहीं ठीक है MSP तो है, लेकिन आप MSP को गारंटी कीजिए कि कोई व्यापारी MSP से कम में नहीं खरीद सकता। किसान ये मांग कर रहे हैं क्योंकि देखिए किस सरकार कह रही है ना कि किसानों का फायदा है, राहत है, ऑप्शन है कि आप चाहे तो MSP से भी कम पे बेच सकते हैं, लेकिन हो भी सकता है कि फ्यूचर में इनकी यही राहत इनकी मजबूरी बन जाए। प्राइवेट जो भी कंपनियां हैं ना वो आपस में डील कर लेंगे कि भाई अनाज की कीमत हम इतने से ज़्यादा देंगे ही नहीं, MSP से ही नीचे अपना डील कर लेंगे कि हम MSP से नीचे ही देंगे। अब किसान मजबूर है भाई, वो MSP पे ही बेचेगा। या फिर किसान अब मंडी जाए तो मंडियों में उसे खिलाने लगे, जैसे कि ना मंडियों में अगर व्यापार कंपनियों के दलाल चले जाएँ, जो ब्रोकर चले जाएँ, वो इनको परेशान करेंगे, इनका कहेंगे कि अनाज सही नहीं है, फसल सही नहीं है और बाद में आओ आज मंडी बंद है, ये अगर अगर बहाना करने लगे तो किसान मजबूर हो जाएगा भाई कि वो MSP से कम ही व्यापारी को बेचेगा। तो किसान ये मांग कर रहा है कि आप MSP गारंटी कर दीजिए, फिक्स कर दीजिए कि कोई भी व्यापारी MSP से कम में नहीं खरीद सकता। यही किसान की मांग है। मेन जो इशू है ना वो इसी पे है कि इस किसान कह रहे हैं कि आप MSP को गारंटी कीजिए कि कोई भी व्यापारी MSP से कम पर नहीं खरीद सकता, ठीक है। अगर आप मेरी पर्सनल राय के बारे में बात करेंगे तो देखिए कानून का मैं बहुत ज़्यादा जानकार नहीं हूँ, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि जो MSP का खेल है ना, कम से कम वो प्राइवेट कंपनियों के लिए गारंटी कर देनी चाहिए, क्योंकि सही बात है कहीं हो सकता है आगे चल के किसानों को क्या कर दिया जाए, मजबूर कर दिया जाए। तो कम से कम जो MSP है ना वो आप अगर मंडी में ले जाके बेचते हैं तो मंडी में नीलामी और जो भी हो आप मंडी के देखिए, लेकिन जब आप प्राइवेट कंपनियों से बेच रहे हैं ना तो मुझे लगता है कि एटलीस्ट प्राइवेट कंपनी जो डायरेक्ट हम सेलिंग कर रहे हैं वो उसमें एमएसपी क्या कर देना चाहिए, फिक्स कर देना चाहिए, यानी कि जो अगर मंडी से बाहर जो खरीद और फरोख्त हो रहा है वो एमएसपी से नीचे पे नहीं हो सकती। मेरा पर्सनल ओपिनियन ऐसा होना चाहिए। बाकी कानून बनाने वाले हमसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, वो I S P C S की निगरानी में ये कानून बनता है, तो मैं बस अपना ओपिनियन दे सकता हूँ। अच्छा, इनका इस कानून से व्यापारियों को क्या फायदा हुआ कि जो व्यापारी पहले मंडी में जाके राज्य सरकारों को टैक्स देती थी, अब उन्हें नहीं देना पड़ेगा, वो डायरेक्ट किसान से ही खेती खेत में आके खरीद लें या फिर अपने बाजार में बुला के किसान से अनाज खरीद लें। तो अब ये मंडियों की निगरानी से बाहर, यानी कि बाहर ही बाहर ये ट्रेड होने लगा। तो किसानों का ये फायदा था और व्यापारियों का ये फायदा, और किसानों का ये डर था और सरकार ये समझाना चाहती थी। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरे कानून की कि दूसरा कानून क्या है। तो इस नए कानून में दूसरा कानून है the farmer empowerment and protection agreement on price assurance and farmer services, कृषि सशक्तिकरण और संरक्षण, कीमत आश्वासन और कृषि सेवा करार। बहुत शॉर्ट फॉर्म में इसको कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कहते हैं। इसमें क्या होगा कि जब आ, कोई प्राइवेट कंपनी है, जैसे मान लीजिए कोई प्राइवेट कंपनी डायरेक्ट जब किसानों से खरीद रही है तो वो इसे कॉन्ट्रैक्ट कर लेगी, करार कर लेगी, डील कर लेगी कि भाई तुम्हारे पास इतना खेत है ना, तो एक काम करो, तुम अगले दो साल या तीन साल के लिए मुझसे कॉन्ट्रैक्ट कर लो कि तुम जो भी अनाज होगा वो मुझे ही दोगे, और एक फिक्स प्राइस अभी तय कर लो कि दो साल के बाद भी अगर तुम्हारी कोई फसल होती है तो तुम मुझे इतने ही रेट में दोगे। ठीक है, इससे क्या होगा कि इनका मंडियों का टैक्स बच जाएगा और कम से कम कंपनियों को टेंशन तो नहीं रहेगा कि भाई चलो मुझे कहाँ से खरीदना है, और किसानों को भी टेंशन नहीं रहेगा कि मुझे कहाँ बेचना है। तो इन दोनों के बीच में एक करार हो जाएगा। अब इससे नुकसान क्या है? नुकसान यह है कि मान लीजिए दो साल के बाद अगर मार्केट में प्राइस हाई है फिर भी किसानों को उतना ही प्राइस मिलेगा जितना कि एग्रीमेंट हुआ है। अगर लेकिन फ़ायदा ये भी है कि अगर दो साल के बाद मार्केट में डाउन होता है प्राइस, फिर भी उनको यही रेट मिलेगा जो एग्रीमेंट है। लेकिन एक चीज़ और आपको जानना है कि ये जो करार है ना, वो यार किसी फार्मर के लिए फिक्स नहीं है कि भाई आपको नहीं प्राइवेट से करना ही करना, ये आपका ऑप्शन है, चाहे तो सेल्फ खेती करें, चाहे तो आप करार करके करें। लेकिन जब बड़े जब बड़े पैमाने पे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होने लगी ना, तो ये छोटे किसान लड़ नहीं पाए। एग्जाम्पल के तौर पे यार Vodafone Idea, Docomo, Aircel, Uninor, ये बड़ी बड़ी मोबाइल कंपनियां जब जियो से नहीं लड़ पाई तो ये छोटा किसान कैसे लड़ पाएगा। फिर बाद में ये मजबूर हो जाएंगे कि चलो भाई उन्हें ही दे दे, क्योंकि जो पर्सनल जाएंगे तो पर्सनल में उन्हें बहुत घूमना पड़ जाएगा या फिर वो फसल नहीं बेच पाएंगे, तो इसलिए मजबूर हो जाएंगे। ये, ये पूरा कंट्रोल क्या हो जाएगा, वो प्राइवेट कंपनियों के पास हो जाएगा। सरकार ये दावा कर रही है कि किसान को चलो कम से कम किसान को बोने से पहले अगले दो तीन साल के लिए टेंशन ही खत्म। किसान ये सॉरी सरकार ये कह रही है कि कम से कम किसान टेंशन फ्री तो हो जाएगा भाई कि तीन साल चार साल जब तक चाहे एग्रीमेंट कर ले कि अब मुझे टेंशन ही नहीं, मुझे क्या करना है, खेती करना है, अनाज देना है। और अगर खेती नहीं भी करना चाहता है तो वो भी करार कर लेगा प्राइवेट कंपनियों से कि भाई ठीक है मेरा खेत तुम लो, तुम ही खेती कराओ, जो मुझे देना होगा तुम दे देना। तो सरकार ये दावा कर रही है कि टेंशन फ्री हो जाएगा किसान, उसको अगले दो तीन साल की जो भी इश्यूज थे वो सॉल्व हो जाएंगे और वो व्यापार कर लेगा, एक ही साथ बैठ के एक कॉन्ट्रैक्ट में ही अगले तीन चार साल का प्लान कर सकता है, ये सरकार दावा कर रही है। अच्छा, इस कानून पे मेरा अगर ओपिनियन पूछेंगे तो मैं मुझे लगता है कि ये इतना बुरा भी नहीं है। देखिए, पहली बात तो किसा, किसानों के पास ऑप्शन है कि आप चाहे तो सेल्फ फार्मिंग कर सकते हैं, आप कॉन्ट्रैक्ट ना करें। लेकिन दूसरा फायदा ये है क्योंकि आज के ज़माने में खेती करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि जिस हिसाब से क्लाइमेट चेंज हो रहा है ना, अब बारिश का भी कोई ठिकाना नहीं, कौन से मौसम में बारिश हो जाती है, कौन से मंथ में पानी लग जाता है और कौन से मंथ में सूखा हो जाता है, तो इतना आसान नहीं रह गया फार्मिंग करना। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से क्या होगा, जो प्राइवेट कंपनियाँ, बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, वो अपना इन्वेस्ट करेंगी, अपना पैसा लगाएंगी, वो आधुनिक मशीनें, आधुनिक बीज, आधुनिक उर्वरक लगा के वो और बेहतर तरीके से खेती करेंगी, तो क्या होगा कि उपज बढ़ेगा। लेकिन अगर आधुनिकीकरण अगर हो रहा है, अगर इस्तेमाल हो रहा है, तो फिर महंगाई भी बढ़ेगी। देखिए, उपज के लिहाज से तो मुझे लगता है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग इतना बुरा नहीं है, क्योंकि जब बड़ी कंपनी आएगी तो उपज ज़्यादा होगा, लेकिन फिर वही मार्केट में महंगाई ज़्यादा होगी। तो मेरा पर्सनल ओपिनियन ये इतना बुरा कानून नहीं है। तो ये था भाई दूसरा कानून। मैं सिंपल से एक रिक्वेस्ट करूँगा आपसे, देखिए जब आप कानून को खुद पढ़ेंगे ना तो आप समझ जाएंगे कि ये कानून कितना फ़ायदेमंद है, कितना नुकसान है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि कभी किसी राजनेता या किसी पार्टी के मुखिया के कहने पे आप ना इसका विरोध कीजिए ना सपोर्ट कीजिए, खुद स्टडी कीजिए और आपको लगता है कि विरोध करने के लायक है तो विरोध कीजिए, और अगर लगता है कि सपोर्ट करने के लायक है तो सपोर्ट कीजिए भाई, क्योंकि हम इंसान हैं, हमारे पास सोचने समझने के लिए यहाँ पे दिमाग दी है खुदा भगवान अल्लाह ने, ठीक है। तो क्यों हम किसी पार्टी का गुलाम बने या किस क्यों किसी पार्टी का अंधभक्त बने, हम अपनी मर्जी से सपोर्ट या विरोध करेंगे। और जब आप स्टडी करेंगे ना, जब तीनों APMC ACT और ये सारी चीज़ें, तो आप यकीनन बड़ी ईजिली क्या करेंगे, समझ जाएंगे। ओके दोस्तों, तो बात कर लेते हैं तीसरे कानून की। तीसरा कानून दरअसल ये कानून नहीं है, एक संशोधन है। पहले की एग्जिस्टिंग कानून थी, उसी को क्या कर दिया गया, संशोधित कर दिया। इस तीसरे कानून का नाम है, उससे पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ यूट्यूब पर जाएं, I am a new YouTuber and please do guys subscribe my channel and support me, because I am a new YouTuber and doing lot of research to just make you understand what the true analysis is and what the exactly three laws is. So किसी भी आ, आप बहकावे में मत आइए, खुद पढ़िए और मैं आपके साथ हूँ सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। तो प्लीज़ आप यूट्यूब पर मुझे सब्सक्राइब कर लें। तो चले बात करते हैं तीसरे कानून की। आई मीन तीसरा जो कानून में संशोधन था वो है आवश्यक वस्तु भंडारण अधिनियम, the essential commodity act. The essential commodity act, इसका मतलब यह है कि पहले एक कानून था कि जो आवश्यक वस्तुएं जैसे कि फूड प्रोडक्ट, आलू, प्याज, इसका एक सीमित ही भंडारण होगा, आप अनलिमिटेड स्टोर नहीं कर सकते क्योंकि मार्केट में फिर डिमांड बढ़ जाएगा। ये कानून संशोधन अब व्यापारियों को ये ऑप्शन देती है कि अब आप जितना चाहे स्टोर कर सकते हैं, जितना चाहे भंडारण कर सकते हैं। अच्छा, सरकार का दावा क्या है, सरकार ये क्यों कानून लाना चाहती है? सरकार किसानों से ये कहना चाहती है कि ये जो कानून है उसका आप लाभ उठाइए। जैसे कि मान लीजिए होता क्या था कि किसान जब फसल को काटते थे, फसल की कटाई के बाद अनाज का दाम क्या होता था, कम होता था, तो किसानों को कम रेट पे बेचना पड़ता था। सरकार ये कह रही है कि आप उस समय मत बेचिए, आप अपने अ, अनाज को स्टोर कर लीजिए, जब मार्केट में डिमांड बढ़ेगा तब आप बेचिएगा, तब आपको ज़्यादा दाम मिलेगा। लेकिन मुझे लगता है कि इस कानून का किसानों से ज़्यादा फायदा व्यापारियों को होने वाला है, क्योंकि जो किसान है भाई उसको पैसे की ज़रूरत होती है, उसे अगले वक्त की फसल की बुआई करनी है, तो वो तो अभी निकालना चाहेगा, लेकिन फ़ायदा कौन उठाएगा? ये व्यापारी। जब फसल की कटाई होगी तो उस समय इस कानून, इस फसल को खरीद के वो स्टोर करने लगे, क्योंकि अब वो बाध्य नहीं है भाई, उनको अपराध नहीं है, वो जितना चाहे स्टोर कर सकते हैं। ये कानून उनको इजाज़त दे दी है कि वो जितना चाहे स्टोर कर सकते हैं, और फिर जब मार्केट में डिमांड होगी तो इसको मार्केट में निकालेंगे। सरकार कहती है कि किसान भी तो चाहे तो स्टोर कर सकते हैं और किसान चाहे तो बेच सकते हैं। वही बात व्यापारियों के भी लागू होता है कि व्यापारी भी जितना चाहे उतना स्टोर कर सकता है। अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन माने तो अ, मुझे लगता है कि ये इतना सही नहीं है, क्योंकि अगर हम अनलिमिटेड स्टोर का इजाज़त दे देते हैं, किसी को अलाउ करते हैं स्टोर करने के लिए, तो महंगाई सच माने तो बहुत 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 हद तक बढ़ने वाली है और इसका फ़ायदा बस व्यापारियों को ही होने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे तीनों नए कानून, मैंने अपने माध्यम से आपको समझाने की कोशिश की है और मुझे खुशी होगी अगर आप मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। यूट्यूब पे जाएं, विजिट करें जेन टॉक के नाम से, मेरा नाम जाने वाला मैं तो इसके नाम से जेन टॉक के नाम से मेरा यूट्यूब चैनल है। मुझे खुशी होगी आप अगर मुझे सब्सक्राइब करेंगे और सपोर्ट करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में ट्रू एनालिसिस के साथ। फिर भी मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा भाई, देश अपना है, किसान अपने हैं, प्लीज़ किसी के बहकाव में आके या सपोर्ट या विरोध ना करें। आप सेल्फ स्टडी करें और उसके बाद जो भी आपका डिसीजन होता है वो आप करें, चाहे सपोर्ट करना हो या फिर विरोध करना हो। लेकिन हाँ, देश भी अपना है, किसान भी अपना है, सरकार भी अपनी है। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, देखते हैं क्या इश्यूज आता है। ठीक है फिर बाय बाय, सब खैर, खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, गुड नाइट, जय हिंद, जय Bharat, God bless you guys, bye bye.